दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Airtel Axis bank credit card के बारे में। रिसेंटली सेवेंथ मार्च 2022 को एयरटेल और Axis Bank ने पार्टनरशिप में इस क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया है दोस्तों। दोस्तों, एयरटेल और Axis Bank क्लेम करता है आप इस क्रेडिट कार्ड को सिर्फ और सिर्फ प्री अप्रूव ऑफर के बेसिस पर ही एयरटेल thanks app से अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आप कैसे इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हो without any pre approve offer और इसके फीचर, बेनिफिट और चार्जेस के बारे में पूरे डिटेल्स में। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं techy finance यूट्यूब चैनल। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के Welcome Benefits के बारे में। दोस्तों, जब आपको ये कार्ड इशू होगा और आपको ये कार्ड मिलेगा, उसके फर्स्ट थर्टी डेज के अंदर जब आप आपका फर्स्ट ट्रांजैक्शन कंप्लीट करोगे तब आपको उसके ऊपर अमेज़न का एक 500 का ई वाउचर देखने को मिलेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं इस कार्ड के मेन बेनिफिट्स या फिर इस क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड सिस्टम के बारे में। इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके आप एयरटेल thanks app से आपका mobile recharge, broadband recharge, wifi recharge या फिर डीटीएच बिल पेमेंट्स के ऊपर जितना सारा भी स्पेंड करोगे तब आपको वहां पे 25% का कैशबैक देखने को मिलेगा दोस्तों। लेकिन इस ऑफर को यूज करके आप मैक्सिमम एक महीने में 300 का कैशबैक अर्न कर सकते हो दोस्तों। इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके आपको 10% का कैशबैक मिलेगा यूटिलिटी बिल पेमेंट्स के ऊपर, जैसे कि आपका गैस का bill, electricity bill, water bill और इस सारे ट्रांजैक्शन आपको एयरटेल thanks app से करना होगा। इस ऑफर को यूज करके आप पूरे महीने में 300 का ही कैशबैक अर्न कर सकते हो दोस्तों। इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके आपको जो प्रीफर्ड पार्टनर्स होते हैं उनके ऊपर भी 10% का कैशबैक देखने को मिलेगा। आपको सारे पार्टनर्स को मिला के पूरे महीने में मैक्सिमम 500 का ही कैशबैक देखने को मिलेगा दोस्तों। ये जो मर्चेंट लिस्ट है ये टाइम टू टाइम बैंक के डिसीजंस के ऊपर चेंज होता ही रहता है। करेंटली इनके तीन प्रीफर्ड पार्टनर्स है स्विगी, जोमेटो और बिग बास्केट दोस्तों। इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके आपको सारे अदर स्पेंड्स के ऊपर 1% का कैशबैक देखने को मिलेगा और इसका कोई भी अपर लिमिट नहीं है। और ये जो कैशबैक है ये आपके क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में डायरेक्ट एडजस्ट होके आएगा दोस्तों। दोस्तों, कुछ ऐसे भी ट्रांजैक्शन है जिसके ऊपर आपको कोई भी कैशबैक देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि fuel spend, EMI transaction, wallet load, jewellery purchase, cash advance, payment of outstanding balance of this card और payment of any card fees और अदर चार्जेस और रेंट पेमेंट। दोस्तों, आप जितना सारा भी कैशबैक अर्न करोगे पूरे स्टेटमेंट सर्कल में, वो आपका नेक्स्ट स्टेटमेंट सर्कल में थ्री डेज पहले एडजस्ट होके आपका नेक्स्ट स्टेटमेंट बन के आएगा दोस्तों। मान लीजिए आपका नेक्स्ट स्टेटमेंट जनरेट होना है ट्वेल्व ऑफ मार्च को। तो ये जो आपका कैशबैक है ये पूरे फरवरी महीने का कैशबैक यानी कि थर्टीन जनवरी से ट्वेल्व फरवरी तक आपका जो स्टेटमेंट है उनमें जो भी आप सारा कैशबैक अर्न करोगे वो आपको नाइन्थ मार्च को देखने को मिलेगा आपके स्टेटमेंट में एडजस्ट होता हुआ दोस्तों। अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के Other Benefits के बारे में। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके आपको four complimentary lounge access domestic airports के ऊपर देखने को मिलेगा दोस्तों। ये जैसे कि एक Axis Bank का क्रेडिट कार्ड है तो Axis Bank के क्रेडिट कार्ड में आपको जो डाइनिंग डिलाइट का बेनिफिट मिलता है वो भी आपको इस क्रेडिट कार्ड में देखने को मिलेगा। आपको अप टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और Axis Bank के पूरे इंडिया में फोर थाउजेंड से भी plus restaurants dining delight programme के अंडर आते हैं दोस्तों। इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके आपको वन परसेंट फ्यूल सरचार्जेस का भी वेफेयर देखने को मिलेगा। आपका मिनिमम ट्रांजैक्शन वैल्यू फोर हंड्रेड का होना चाहिए और मैक्सिमम फोर थाउजेंड तक हो सकता है दोस्तों। और आपको पूरे स्टेटमेंट सर्किल में मैक्सिमम फाइव हंड्रेड का फ्यूल सरचार्जेस वेफेयर देखने को मिलेगा दोस्तों। अब बात करते हैं इस कार्ड के Eligibility Criteria के बारे में। इस क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए आपका एज 18 से 70 के बीच में होना होगा और आपको एक इंडियन रेसिडेंट होना होगा दोस्तों। और इस क्रेडिट कार्ड को सिर्फ और सिर्फ आप एयरटेल thanks app से प्री अप्रूव ऑफर के बेसिस पे भी अप्लाई कर सकते हो, ऐसा क्लेम करता है Axis Bank या फिर एयरटेल दोस्तों। अब बात करते हैं आप इस क्रेडिट कार्ड को कैसे ले सकते हो दोस्तों। अगर आपके पास Axis Bank का कोई सा भी क्रेडिट कार्ड है तब आप Axis Bank के कस्टमर केयर में कॉल करके उनको डायरेक्ट बोलो कि आपको एयरटेल कार्ड में अपग्रेड चाहिए और विद इन सेवन वर्किंग डेज आपका ये कार्ड आपके कम्युनिकेशन एड्रेस के ऊपर आपको डिलीवर हो जाएगा दोस्तों। इस क्रेडिट कार्ड का अनबॉक्सिंग वीडियो बहुत जल्द चैनल के ऊपर आ जाएगा दोस्तों, तो आप बिल्कुल चैनल के साथ जुड़े रहो दोस्तों। अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के Fees & Charges के बारे में। दोस्तों इस कार्ड का ज्वाइनिंग फीस है 500 प्लस जीएसटी, इस कार्ड का एनुअल फीस है 500 प्लस जीएसटी। लेकिन अगर आप लास्ट ईयर में 2 लाख या फिर उससे अबव का स्पेंड करते हो इस कार्ड को यूज करके, तब आपका ये जो एनुअल चार्जेस है ये आपको रिवर्स मिल जाएगा दोस्तों। तो इस कार्ड का finance चार्जेस है 3.6% पर मंथ या फिर 52.86% पर ईयर दोस्तों। अब बात करते हैं इस कार्ड के लेट पेमेंट फीस के बारे में। अगर आपका लेट पेमेंट अमाउंट 300 तक है तब आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। 301 रुपीज से 500 के बीच में आपको 100 का चार्जेस लगेगा। 501 रुपीज से 10,000 के बीच में आपको 500 का चार्जेस लगेगा और 10,001 रुपीज से 25,000 के बीच में आपको 750 रुपीज का चार्जेस लगेगा और 10,001 रुपीज से 25,000 के बीच में आपको 750 रुपीज का चार्जेस लगेगा दोस्तों। इस क्रेडिट कार्ड का कैश विड्रॉल फीस और ओवर लिमिट फीस है 2.5% ऑफ द अमाउंट या फिर मिनिमम 500 रुपीज दोस्तों। और इस क्रेडिट कार्ड का फॉरेन करेंसी मार्कअप चार्जेस है 3.5% ऑफ द ट्रांजैक्शन अमाउंट। दोस्तों मैंने आपको जो सारे चार्जेस बताए, इस सारे चार्जेस के ऊपर आपको 18% का जीएसटी अलग से देना पड़ेगा दोस्तों। अब बात करते हैं आपको ये कार्ड लेना चाहिए या फिर नहीं। दोस्तों आपको ये कार्ड डेफिनेटली लेना चाहिए। दोस्तों अगर आप एयरटेल के सर्विसेज यूज करते रहते हो तब ये कार्ड आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा दोस्तों। और दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो है यूटिलिटी bill payments के ऊपर 10% का कैशबैक। हाँ, इसका एक मिनिमम कैपिंग भी है, लेकिन जो कैपिंग इसके ऊपर देखने को मिलता है वो अदर कार्ड से थोड़ा बेटर है दोस्तों। तो आपको इस कार्ड के लिए जरूर जाना चाहिए। और मैंने आपको जो ट्रिक बताया, इस ट्रिक को यूज करके आप इजीली Axis Bank का ये कार्ड ले सकते हो दोस्तों। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, नीचे कमेंट्स में बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आपका कोई भी सजेशन या फिर क्वेरीज है तो वो भी आप नीचे कमेंट्स में बताइए, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। और इसी तरह के finance related quality videos Hindi में देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।